Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Boutique. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हैवी साइज़ का जो प्लाजो कैसे बनाया जाता है। हैवी हैवी साइज़ के प्लाजो के साथ साथ दोस्तों मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से इसको बनाना भी बताऊंगा और ज़्यादा से ज़्यादा दो या फिर तीन सिलाइयों में ये आपका जो प्लाजो बन जाएगा। तो दोस्तों कैसे बनेगा ये प्लाजो, आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो, सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये जो मेरे पास कपड़ा है, ये कपड़ा मेरे पास टोटल सवा दो मीटर कपड़ा है और इसको रखा हुआ है मैंने डबल इस तरह से। ये देखिए ये दोनों इसके किनारे वाले हिस्से हैं और इस तरफ से ये इसके दोनों किनारे वाले हिस्से हैं। इस तरह से किनारे से किनारे आप मिला लें और इसको ये देखिए दोस्तों कपड़े को आपको रखना है ऐसे, यानी कि जब भी आपने कपड़े को रखना है और बिल्कुल आसान तरीके से जो आपको मैं प्लाजो बताने जा रहा हूँ दोस्तों, इसकी जो कटिंग है कैसे होनी है। इधर से आप देख सकते हो बिल्कुल बंद भाग है इधर से, और इस तरफ से आप देख सकते हो दोस्तों ये जो है ये चारों किनारे मैंने उस तरफ रखी है। इस तरह से कपड़े को बिछाने के बाद दोस्तों अब मैं करूँगा इसकी मार्किंग। तो दोस्तों मार्क कैसे करना है, ये देखिए जैसे जो बंद भाग है आपका, इसको इस तरह बिछाने के बाद सबसे पहले एक सीधा निशान लगाना है आपको ऐसे। सीधा निशान का मतलब दोस्तों ये होता है कि जैसे कि छोटा बड़ा जो कपड़ा होता है इससे पता लग जाता है इसको हमने कटिंग करनी है। और इसके अलावा आपको नीचे से फोल्ड करने के लिए लगभग दो इंच या फिर ढाई इंच ले सकते हो। तो मैं यहाँ पर निशान लगा रहा हूँ दो इंच पर, ये देखिए आप दो की जगह ढाई भी ले सकते हो। सीधा निशान लगाना आपको ऐसे। अब दोस्तों ये जो ऊपर वाला निशान है, इस निशान से हमें इसकी लेनी है लंबाई। लंबाई है दोस्तों इस प्लाजो की अड़तीस इंच यानी कि थर्टी एट। ये देखिए ये हो गई लंबाई। और इसके अलावा आपको चाहिए ऊपर दो इंच फोल्ड करने के लिए। तो दोस्तों ये जो दो इंच वाला फोल्ड है, ज़रा सा कपड़ा ऊपर बच रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, इसको पूरा ही ले लेंगे हम। तो दो की जगह सवा दो भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। आपको दो इंच ऊपर फोल्ड करने के लिए चाहिए। अब इस तरह सीधा एक निशान लगा लें जो लंबाई वाली जगह है। तो कुल मिला के दोस्तों यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी टोटल लंबाई अड़तीस इंच यानी थर्टी एट इंच है। अब बात करते हैं इस प्लाजो की कमर की। दोस्तों जो मैं प्लाजो बनाने जा रहा हूँ हैवी साइज़ का प्लाजो है और इसकी कमर है बयालीस यानी कि फोर्टी टू। तो जब भी आपने कमर का जो साइज़ निकालना है, सिंपल सा फार्मूला, कमर का करना है आपको चौथा हिस्सा यानी कि एक चौथाई। तो दोस्तों बयालीस का जो एक चौथाई हिस्सा होता है वो होता है साढ़े दस इंच। ये देखिए ये साढ़े दस इंच पर निशान लगाना है और इसके अलावा आपको लगभग चार इंच एक्स्ट्रा लेना है। ये देखिए ये टोटल चार पल्ले हैं इसके, एक दो तीन चार। तो मैंने टोटल चार इंच एक्स्ट्रा लिया है। तो इसका मतलब ये नहीं कि चार पल्ले तो इसलिए चार इंच एक्स्ट्रा लिया है। तो आप हैवी साइज़ का जो प्लाजो बनाओ तो आपको चार इंच या फिर चाहो तो साढ़े तीन इंच भी ले सकते हो, लेकिन चार इंच ठीक रहेगा। चार इंच मैंने इसमें एक्स्ट्रा लिया है। और चार इंच जो टोटल एक्स्ट्रा लिया है तो दोस्तों अगर इसको गुणा करा जाए तो चार को चार एक चार, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, चार चौक सोलह। तो टोटल मैंने सोलह इंच एक्स्ट्रा लिया है यहाँ से देखा जाए तो, क्योंकि चार पल्ले हैं। तो ये देखिए चार इंच एक्स्ट्रा लेना है। अब फ्रेंड्स इसका निकालेंगे हम क्रोच एरिया। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं कमर, कमर बयालीस इंच है।
क्रोच एरिया निकालने के लिए सिंपल सा फार्मूला है, आपको हिप्स के अकॉर्डिंग क्रोच एरिया निकालना है, यानी कि आसन जो होता है जब भी आपने लेना है तो उसके लिए आपको जो हिप्स का चौथा हिस्सा है उसका, उसके हिसाब से आसन निकाला जाता है। तो दोस्तों हैवी साइज़ का जो प्लाजो है इसका इसका जो हिप साइज़ है वो है अड़तालीस, यानी कि फोर्टी एट इंच। तो अड़तालीस का दोस्तों आधा होता है चौबीस और चौबीस का आधा होता है बारह। तो ये जो निशान है लंबाई वाला, यहाँ से आपको लेना है बारह इंच और आप इसमें आपको दो इंच ऐड कर देना है। तो टोटल कितना हो गया ये? ये यहाँ से हो गया चौदह इंच, यानी कि इसका जो आसन बनेगा वो बनेगा चौदह इंच। तो यहाँ पे सीधा आपको इस तरह से एक मार्क कर लेना है, ये देखिए। अब इसके बाद दोस्तों बात करते हैं, क्रोच एरिया निकाल लिया है हमने। अब बात करते हैं इसकी थाइज, यानी इसका जो पट का जो साइज़ है, थाइज का जो साइज़ है, यानी कि जो जांघ का साइज़ है काफ़ी हैवी है, तीस इंच की जांघ है दोस्तों। ये देखिए तीस का आधा कितना होता है, तीस का आधा होता है पंद्रह, तो ये पंद्रह इंच पर निशान लगा दिया। और दोस्तों इसी तरह से इसका जो मोहरी है, यानी कि जो बॉटम है, बॉटम का जो साइज़ है वो भी आपको तीस रखना है। ये देखिए ये तीस इंच मैंने निशान लगा दिया, यानी कि पंद्रह दूनी तीस। तो आप चाहे थोड़ा कम भी कर सकते हो। मेन चीज़ यहाँ से जांघ का नाप होता है, जांघ जितनी हो आपको उतनी रखनी है। तो वैसे तो जो अगर जांघ का फिक्स साइज़ देखा जाए तो दोस्तों वो तो है अट्ठाईस इंच, लेकिन हम अट्ठाईस इंच को नहीं कटिंग करेंगे। अगर अट्ठाईस से कटिंग कर दिया तो वो टाइट हो जाएगा, इसलिए मैंने नाप भी दो इंच लूज़ ही लिया था। ये देखिए तीस इंच इसका जांघ का साइज़ है, पंद्रह यहाँ से ले लिया, पंद्रह इसका बॉटम ले लिया। अब इन दोनों निशानों को आपको आपस में इस तरह से मिलाना है। अब इसका जो आसन है इसका घुमाव कैसे देना है, ये देखिए यहाँ से आपको दो इंच अंदर की तरफ लेना है और इस पॉइंट को इससे मिलाना है और यहाँ से आपको एक एरो का निशान देना है और इस तरह से यहाँ से कर देनी है गोलाई। और दोस्तों इस तरीके से जो मैंने मार्क करे हैं, इस मार्क पर दोस्तों मैं थोड़ा सा नाप लिख देता हूँ। थाइस का जो नाप है वो है तीस, बॉटम भी इसका तीस है और हिप साइज है दोस्तों वो अड़तालीस इंच है, एच मतलब हिप्स। तो दोस्तों अब जो है कटिंग आपको इस तरह से कर लेनी है बहुत ही आसान तरीके से। ये देखिए ये यहाँ से जुड़ा हुआ हिस्सा है दोस्तों, इसको भी आपने अलग कर लेना है बाद में। अब ये जो मैंने निशान लगाया दोस्तों, ये तो हमारा निशान आएगा, यहाँ पर आ जाएगी सिलाई। तो इसके अलावा आप यहाँ से थोड़ा सा आधा इंच एक्स्ट्रा ले लें, ये देखिए। और फ्रेंड्स ये देखिए ये इसका जो जुड़ा हुआ हिस्सा ऊपर से, इसको हम अलग कर लेते हैं। तो आप दोस्तों इस तरह से देखें, हमारा जो प्लाजो है बहुत आसान तरीके से प्लाजो की कटिंग हो चुकी है और इसमें केवल साइड की भी सिलाई नहीं लगानी पड़ेगी, बहुत ही सिंपल तरीके से ये प्लाजो कट जाता है। तो दोस्तों प्लाजो की कटिंग करने के बाद अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसकी हम स्टिचिंग करेंगे। स्टिचिंग करना बहुत ही ज़्यादा आसान है, कुछ भी टेढ़ा काम इसके अंदर नहीं है। आपकी जानकारी के लिए दोस्तों मैं ये भी बता दूं, आप चाहें तो जैसे वैसे तो मैंने काफ़ी लूज़ काटा है प्लाजो, आप चाहें आसन में बिल्कुल भी खिंचाव ना आए तो आप इसमें म्यानी का भी यूज़ कर सकते हो। म्यानी बहुत ही आसानी से लग जाती है, बहुत आसान तरीका है म्यानी को लगाने का। तो दोस्तों म्यानी की कटिंग कैसे होगी वो भी आपको मैं बता देता हूँ। ये देखिए डबल कपड़ा है ये, इसको यूँ पकड़ा और ये देखिए बहुत आसानी से दोस्तों म्यानी काट लिए। म्यानी का कोई फिक्स साइज़ नहीं होता, पाँच इंच छः इंच सात इंच जितनी भी आप रख सकते हो, लेकिन सात से या साढ़े सात से ज़्यादा बड़ी म्यानी ना रखें। ये देखिए ये हो गई म्यानी और इसकी जो चौड़ाई रखी है दोस्तों मैंने लगभग साढ़े चार के करीब रखी है। अब इसको सिलना कैसे, सिलने के लिए दोस्तों बहुत ही आसान है। ये देखिए ये दो पल्ले हैं, एक पल्ला ये है और एक पल्ला ये है। तो अगर आपका कोई प्लाजो हो जिसमें उल्टे सीधा का चक्कर हो तो आप निशान जरूर लगा लें। जैसे इसमें तो निशान लग रहा है कि यानी कि उल्टा हिस्सा है, तो आप इसमें भी इस तरह से निशान लगा लें कि इसमें उल्टा कौन सा सीधा कौन सा है। ये उल्टा हिस्सा है इसका। तो म्यानी लगाने के लिए क्या करना है दोस्तों, ये देखिए इसको हटा लिए साइड में। आपको करना क्या है, एक म्यानी को उठाना है और इस तरह से ये जो म्यानी का चौड़ा वाला हिस्सा है इसको रखना है नीचे की तरफ और इस तरह से आपको सिलाई लगानी है। ये म्यानी कैसे लगेगी आइए दिखाता हूँ आपको मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये म्यानी है, इसको यूँ रखना है आपको और इस बात का ध्यान रखना कि चौड़ा वाला हिस्सा नीचे रखना है और ऊपर नुकीला हिस्सा ऊपर की तरफ रखना है। तो दोस्तों ये देखिए एक तरफ से मैंने म्यानी लगा ली है। अब सेम इसी तरीके से आपको दूसरी तरफ भी म्यानी लगा, इसमें लगा लेनी है। ये देखिए एक ही पल्ला है ये, इसमें एक तरफ लगा ली, अब इसमें दूसरी तरफ लगाऊंगा मैं। चौड़ा वाला हिस्सा नीचे की तरफ है और नुकीला वाला हिस्सा है जो म्यानी का वो ऊपर की तरफ है और यहाँ से आपको सिलाई स्टार्ट करनी है। तो दोस्तों दूसरे वाले हिस्से में भी म्यानी लग चुकी है। अब इस तरह से जब आप म्यानी लगा लेते हो दोनों हिस्सों में, तो अब आपको करना क्या है, अब आपको ये देखिए ये वाला जो आपको दिख रहा है दूसरा वाला हिस्सा, इसको रखना है इसके ऊपर और यहाँ से आपको सीधी एक सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए बीच में जो इस तरह से आपकी जो है म्यानी लग जाती है, एक तरफ के पार्ट में म्यानी लग चुकी है। अब आपको उसी तरह से दूसरे वाले पार्ट में भी म्यानी जो लगानी है, इसके लिए आपको दूसरी सिलाई लगानी होगी और दूसरी सिलाई आपको यहाँ से स्टार्ट करनी है। ये देखिए फ्रेंड्स दूसरी तरफ आप सिलाई लगाओ तो एक चीज़ का ध्यान रखना है कि सिलाई पूरी नहीं लगानी है आपको ऊपर वाली जगह से, ऊपर से आपको लगभग दो इंच छोड़ देना है, जैसे कि मैंने छोड़ दिया है। एक्चुअली दोस्तों इसको दो इंच मैंने क्यों छोड़ा, इसके पीछे जो कारण है वो ये कारण है कि यहाँ से बनाऊंगा मैं छोटी सी चिड़िया, इसको बोला जाता है चिड़िया। इसको दोस्तों फोल्ड करने के बाद हम इसमें जगह छोड़नी पड़ती है थोड़ी सी, या तो लास्टिक डालो या फिर इसमें नाड़ा डाल सकते हो। तो ये देखिए इसको मैं थोड़ा फोल्ड कर लेता हूँ। तो दोस्तों इस तरह से ऊपर का जो ये पूरा का पूरा आपको मैं दिखा सकता हूँ, ये बन चुका है। इसका ऊपर से हमारा नेफा बन चुका है बिल्कुल आसान तरीके से। अब इसको आपने बस इस तरह से फोल्ड करना है और लगभग दो इंच फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सीधी एक नेफे वाली जो सिलाई होती है उसको आप लगा दें। एक तरफ से मैंने इसको जगह छोड़ी है, दूसरी तरफ से बिल्कुल बंद कर दिया है। ये देखिए।
सिलाई बिल्कुल किनारे पे लगानी है दोस्तों, तो ही इसमें अच्छा लुक आता है। इस तरह से इस सिलाई को आप करें कंटिन्यू, एक तरफ से सिलाई शुरू करें और दूसरी तरफ से सिलाई आपको निकाल लेनी है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसके अंदर म्यानी मैंने लगा ली है, इधर भी म्यानी लग चुकी है और दूसरी तरफ भी म्यानी लग चुकी है। और केवल दो सिलाइयों में ही आपकी जो म्यानी लग जाती है। ऊपर से नेफा इसका मैंने फोल्ड कर लिया है और नेफा फोल्ड करते समय दोस्तों एक तरफ जो जगह हमने छोड़ी थी वो किसी भी तरफ छोड़ सकते हैं आप, आगे या पीछे। एक्चुअली जगह छोड़ी जाती है नाड़ा डालने के लिए। तो दोस्तों चाहे तो आप नाड़ा डालो या आप इसमें लास्टिक भी डाल सकते हो, लेकिन दोस्तों इसके अंदर मैं डालूंगा लास्टिक। और लास्टिक डालने का सिंपल सा फार्मूला ये होता है कि जो भी आपकी कमर का साइज़ हो उससे आपको तीन इंच लास्टिक कम लेनी होती है। इस प्लाजो की जो कमर है दोस्तों बयालीस इंच है। एक्चुअली बयालीस इंच कमर नहीं है, कमरा ही है पूरा। तो ये देखिए बयालीस है दो, और मैंने लास्टिक कितनी ली है, मैंने ली है उनतालीस, यानी कि तीन इंच कम लास्टिक ली है। अब फ्रेंड्स करना क्या होता है, लास्टिक को परोना बिल्कुल आसान है। आपको लेनी एक सेफ्टी पिन। ये देखिए सेफ्टी पिन को आपने इस तरह से इसके अंदर लास्टिक के अंदर परोना है। अब एक छोर से आपको इसके अंदर लास्टिक को डालना है ऐसे। ये देखिए जो जगह मैंने बनाई थी डालने के लिए, इस तरह से इसको आप पिरो दें सेफ्टी पिन की मदद से। ये देखिए जैसे कि इसके अंदर मैं डाल रहा हूँ, और एक छोर से आपको पिरोना है और दूसरे छोर से आपको इस लास्टिक को निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस लास्टिक को मैंने इस छोर से पिरोया था और दूसरे छोर से इसको मैंने निकाल लिया है। अब ये जो सेफ्टी पिन है इसका काम हो चुका है ख़त्म, इसका काम केवल यहीं तक था। अब ये जो लास्टिक के दो टुकड़े अलग अलग है दोस्तों, इनको आपने इस तरह से पकड़ना है और यहाँ पे आपको बिल्कुल बीच में एक सेंटर में लगानी है सिलाई, ताकि लास्टिक जो है एक साथ दोनों में जुड़ जाए। आपको दो तीन बार यहाँ पे सिलाई लगानी है। सिलाई मजबूती से लगाने के बाद फिर मैं आपको बताऊँगा अगला प्रोसीजर क्या है। तो फ्रेंड्स ये देखिए लास्टिक में जोड़ मैंने लगा दिया है। अब इसके बाद इसको आप थोड़ा सा यूँ खींचें, जब आप इसको यूँ खींचोगे तो लास्टिक पूरी इसके अंदर अच्छी तरह से एडजस्ट हो जाएगी। अब ये जो आपको थोड़ी सी जगह दिख रही है, आपको लग रहा है कि भाई लास्टिक दिख रही है, अजीब सी लग रही है, तो इस सिलाई को जो हमने आपस में थोड़ा सा खोला था, इन दोनों पार्ट्स को आपस में पकड़ें और पकड़ के यहाँ पर आप एक सीधी सिलाई लगा दें, जिससे कि आपकी लास्टिक बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। और दोस्तों सिलाई लगाने के बाद ये ऊपर से लगभग ये रेडी हो जाएगा। आप चाहें तो इसमें बीच में भी सिलाई लगा सकते हो ताकि लास्टिक अपनी जगह से बिल्कुल ना हिले। वो सिलाई लगा के भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो दोस्तों उसके बाद आपको क्या करना है ये देखिए, उसके बाद बिल्कुल सिंपल काम है, इसके अंदर कुछ भी नहीं करना आपको। ये दो पल्ले हैं इसके, ये देखिए इस तरह से बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल ही सिंपल है दोस्तों। आपको इस तरह से इसको पकड़ना है, सीधी सिलाई लगानी है और एक छोर से सिलाई को शुरुआत करनी है और दूसरे छोर पर निकाल देनी है। उसके बाद दोस्तों जब आप ये सिलाई लगा लोगे, सिलाई लगाने के बाद फिर आपने जितना भी नीचे से कपड़ा रखा था फोल्ड करने के लिए, उसको आपने इस तरह से फोल्ड कर लेना है। और फोल्ड करने के बाद दोस्तों आपका जो प्लाजो रेडी हो जाएगा। अब सबसे पहले दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें बीच में सिलाई कैसे लगानी है लास्टिक में। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो बीच में लास्टिक दिख रही है, सबसे पहले जो न्याड़े वाली जगह हमने छोड़ी थी इसको बंद करना है हमने। ये देखिए यहाँ से मैं इसको बंद करूँगा।
अब बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में आपको इस तरह से अब देखिए इलास्टिक को कैसे लगाना है। ये जो गैदर्स हैं दोस्तों, इस तरह से गैदर को आप इस तरह सरकाएं और जब आपने इलास्टिक को खींच कर लगाना है तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि इस कपड़े को पीछे से यूँ खींचना है आपको, जैसे इसको मैं खींच रहा हूँ, और एक हाथ आपका पीछे तरफ होना चाहिए तो ही आपकी इलास्टिक अच्छे ढंग से इसमें फिक्स बैठेगी। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से देखिए कितनी ज़बरदस्त इसके अंदर फिनिशिंग आती है। बस इस चीज़ का ध्यान रखना है, पहले ये गैदर्स को आपने इस तरह सरकाना है और सुई जो है आपकी इसके अंदर होनी चाहिए। ये देखिए, अब फिर इसको खींचना है, एक हाथ से इसको खींचना है और एक हाथ से आपको पीछे से इसको खींचना है। फ्रेंड्स, लास्टिक हमारी लग चुकी है, बहुत ही ज़बरदस्त इसके अंदर फिनिशिंग से लास्टिक को हमने लगा दिया है। आप चाहें तो इसमें एक की जगह दो सिलाई और भी लगा सकते हो, एक इधर एक इधर, तरीका यही रहेगा लगाने का। अब इसमें कुछ भी नहीं बचा दोस्तों, जो ऐसा मैं आपको बताऊं, क्योंकि बिल्कुल सिंपल वे में ये जो प्लाजो है बन चुका है। लास्ट की इसकी जो गिदरी की सिलाई है वो आपको मैंने बता ही दी है कैसे लगानी है। ये देखिए दोबारा बताता हूँ, इसको आपको म्यानी से म्यानी को पकड़ना है और नीचे से सिलाई शुरुआत कर देनी है। सिर्फ आधा इंच का मार्जिन देते हुए आपको सिलाई लगानी है। ये देखिए तो फ्रेंड्स, एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको, आसन वाली जो सिलाई है डबल लगानी होगी, क्योंकि आसन वाली जगह थोड़ा खिंचाव आता है। ये देखिए, अब रह गया इसका सिर्फ नीचे से बॉटम फोल्ड करना। अब बॉटम फोल्ड करना बिल्कुल आसान है। ये देखिए काफ़ी बड़ा बॉटम है और इसको आपने बस यूँ पकड़ना है और लगभग जितना भी आप फोल्ड करना चाहो, जितना भी आपने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया उतना इसको फोल्ड करें। मैंने ज़्यादा नहीं लिया था, सिर्फ दो इंच लिया था, तो इसको मैं दो इंच ही फोल्ड करूँगा। तो फ्रेंड्स, जैसे इसको मैंने एक तरफ से फोल्ड करा, सेम इसी तरीके से दूसरे पल्ले को भी आप। तो फ्रेंड्स ये देखिए नीचे दोनों के दोनों जो बॉटम है इस पर मैंने सिलाई लगा दी है और बहुत आसान तरीके से दोस्तों इस प्लाजो को हमने कर लिया है कंप्लीट और ये इसके बीच की म्यानी भी लग चुकी है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आज की जो वीडियो है आपको काफ़ी हद तक समझ भी आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.